Hi friends, welcome again on CA Nitin Gupta classes. तो बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन है भैया कि भैया सर बोथ ग्रुप करें कि सिंगल ग्रुप करें। देखो इसका आंसर ना आपको ऑलरेडी पता है। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, लेट समझो आपकी एक पांच लाख करोड़ रुपए की कंपनी है, बहुत बड़ी सी कंपनी है, मजे से एकदम बढ़िया। आपकी कंपनी में दो जने आते हैं, एक मिस्टर ए एक मिस्टर बी। मिस्टर ए ने सिंगल सिंगल ग्रुप करके सीए करी है और मिस्टर बी ने एक साथ क्लियर करी है। लेट उसकी रैंक है नहीं है वो बात की बात है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि रैंक होल्डर को डायरेक्ट जॉब मिल जाती है। मैं खुद ऑल इंडिया रैंक वन हूं, मेरे को भी डायरेक्ट जॉब नहीं मिली थी भैया। Seven rounds of interview clear करे थे तब जाके वो पैकेजेस मिले थे, ह्यूज पैकेजेस। वो राउंड्स क्लियर करेगा भैया उसके पैकेजेस होंगे, ऐसे नहीं मिलते हर एक को। जिसकी भी ऑल इंडिया रैंक वन है उसको पैकेज नहीं मिलता। बाकी आप मेरे अलावा जिसके भी पैकेजेस हो वो आप नोटिस कर सकते हो, देख सकते हो। मैंने अपना Salary Package और सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करा है, जरूर देख लें, ठीक है जी। Now the most important thing is rank holders, ऐसा नहीं है कि रैंक है तो आपको जॉब मिलेगी मिलेगी, नहीं भैया ऐसा कुछ नहीं है। ग्रोथ होगी होगी, नहीं भैया ऐसा नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है प्रैक्टिकल लाइफ में तो दिमाग ही चलेगा, नॉलेज चलेगी, कॉन्सेप्चुअलिटी चलेगी और कुछ नहीं चलेगा, ठीक है जी। अब the most important thing is, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। तो अगर मैं आपसे पूछता हूं कि भैया एक बंदा है मिस्टर ए जो सिंगल सिंगल ग्रुप करके आपके पास आया है, एक बंदा है बी जो दोनों ग्रुप इकट्ठे दे के आपके पास आया है। अब आप बताओ आप अपनी कंपनी में सबसे पहले क्या सोचते हो कि उन दोनों में से कौन इंटेलिजेंट ज्यादा है, कौन मेहनती ज्यादा है, कौन अच्छे से काफी सारी चीजों को एक साथ मैनेज करने की पावर्स रखता है। देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आपको खुद पता है इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, समझ रहे हो आप। और दूसरी चीज, कंपनी के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो सबके इंटरव्यू ले सके, तो उसको कुछ दिखना चाहिए सबसे पहले कि वो बुलाए इंटरव्यू के लिए। पूरी दुनिया का तो इंटरव्यू लेके वो छांट नहीं सकती कौन बेस्ट है कौन नहीं। तो ये बात तो आप मेरी मान के चलो भैया, मान के चलो कि जब तक आप बोथ ग्रुप नहीं दोगे तब तक लेवल, देखो मैं जब भी बात करूंगा मैं इस चीज की बात करूंगा, बात लेवल की, आप किस लेवल पे काम करना चाहते हो, आपके पैकेजेस क्या चाहते हो आप, और कहां काम करना का चाहते हो, किस प्रोफाइल पे काम करना चाहते हो, फ्यूचर में आप अपने आप को किस लेवल पे देखना चाहते हो, बात उस चीज की है। बात सिर्फ डिग्री क्लियर करने की नहीं है। देखो एक चीज होता है क्वालिफाइड और एक चीज होता है एजुकेटेड पर्सन। क्वालिफाइड का मतलब होता है आपने डिग्री ले ली, लेकिन एजुकेटेड पर्सन का मतलब होता है आपके पास सोचने समझने डिसीजन मेकिंग की पावर्स हैं। जो कोर्स आपने किया है उस कोर्स की नॉलेज आपके पास है, आप बहुत अच्छे से सोच समझ सकते हो, डिसीजन मेकिंग कर सकते हो। दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है, बहुत ज्यादा बड़ा डिफरेंस है।
तो the most important thing is, question का आंसर तो आपको पता है कि बेस्ट क्या है। दूसरी चीज, आपने शायद सुना होगा कि भैया एग्रीगेट 50 चाहिए होते हैं, तो जैसे ग्रुप 1 ग्रुप 2 आप देते हो, तो जैसे थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स हैं, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं, आप उसमें अच्छे नंबर ले आओ थ्योरेटिकल सब्जेक्ट, फिर उसकी एवरेज हो जाती है, या आपके ग्रुप 1 में ज्यादा आ गए, ग्रुप 2 में कम आ गए, तो उनकी मिला के भी एवरेज हो जाती है, तो आपको एवरेज का बेनिफिट मिल जाता है जिससे आप पास हो जाते हो। देखो भैया, मेरे लिए ये जो पॉइंट है ना, लास्ट से भी लास्ट पॉइंट है, क्योंकि अगर आप मिला जुला के जोड़ तोड़ करके ही पास हो रहे हो तो भैया वो पास पास होना नहीं है। आप प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत दिक्कतें होंगी, बहुत ज्यादा दिक्कतें होंगी, नहीं कमा पाओगे, गारंटी मानो मेरी बात। इंपॉर्टेंट चीज है, जो भी काम करें ढंग से करें, प्रोफेशनली करें, सोच समझ के करें, तब है मजा। ये मिला जुला के पास होना, ये सबसे लास्ट पॉइंट मैं बताना चाहूंगा, पहले नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट है, पहले तो हमारी बात होगी जरा इस पॉइंट ऑफ व्यू से। अब समझो आप कि भैया जॉब करना चाहते हो कि practice करना चाहते हो। अच्छा, जॉब और practice में भी किस लेवल की practice करना चाहते हो? क्या आप चाहते हो कि आपकी practice इतनी बड़ी हो कि एमएनसीज का काम आपको मिल सके, या आप बस वही रिटर्न्स फाइल करना चाहते हो जैसे कि बाकी सब बहुत सारे लोग करते हैं, 500 रुपए, 2000 रुपए, 3000 रुपए में रिटर्न फाइल कर रहे होते हैं, उसी में लड़ रहे होते हैं कि भैया इसकी रिटर्न का काम मुझे मिल जाए, इसकी रिटर्न का काम मुझे मिल जाए। अरे भैया छोड़ो यार ये वाले काम। अगर आप एमएनसीज के साथ खेलना चाहते हो practice में भी, तो पहले एमएनसीज के लायक बनना भी पड़ेगा। देखो बहुत सारे लोग कहते हैं हमें तो जॉब ही नहीं करनी। अरे भैया जॉब मत करना, बिल्कुल मैं कह रहा हूं जॉब मत करना, कभी मत करना, लेकिन अपना इंटरव्यू क्रैक करके दिखाओ एमएनसी में, और एमएनसी में प्रूफ करके दिखाओ कि तुम इस लायक हो कि एमएनसीज तुम्हें काम दे सके। देखो पैसा कोई भी कमाता है, पैसे कमाने से वो इंटेलिजेंट नहीं हो जाता। अगर अंबानी, टाटा, बिरला, जिंदल के पास पैसा है तो ऐसा नहीं है कि वो आइंस्टाइन से, रामानुजन से, स्वामी विवेकानंद से बड़े हो गए। देखो बात इंटेलेक्चुअलिटी की चल रही है, बात इंटेलेक्चुअलिटी की चल रही है, बात पैसे की नहीं चल रही। पैसा कोई भी कमा सकता है, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है भैया practice कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन पहले जरा प्रूव कर लो कि आप एमएनसी के लायक हो भी या नहीं। ये बहुत बड़ा पॉइंट बोल रहा हूं मैं। अब बात करते हैं, देखो भैया अगर आप कहते हो, और मैं भी कहूंगा सबसे पहले जॉब कर लो, क्योंकि स्टार्टिंग में practice खोलना, उसे चलाना, प्रॉफिट में आना मजाक बात नहीं है।
अब बात करते हैं कि सबसे, और दूसरी चीज practice भी करो, किस लेवल की करोगे, कौन सा काम पकड़ोगे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जॉब करते हैं तो जॉब या तो आप एमएनसीज में करोगे या सीए फर्म्स में करोगे। अब एमएनसीज या CA firms, mediocre CA firms, lower CA firms, big fours, whatever the case is. देखो सबसे पहला जो प्रोफाइल होता है, सबसे पहला प्रोफाइल वो एमएनसी होती है, क्योंकि एमएनसी ही आपको पैसा देगी, पावर देगी, रेपो देगी, प्रोफाइल देगी। सीए फर्म्स में आपको 8, 9, 10, 11, 12, 15, 20 मिल सकता है, लेकिन आप उसमें सोचो आपको बहुत अच्छी ग्रोथ मिल जाएगी, बहुत कुछ मिल जाएगा, नहीं मिलेगा गारंटीड, मान लो मेरी, वरना जब आप जाओगे तब पता चल जाएगा। दूसरी चीज, एमएनसीज में भी किस लेवल पे आप काम कर रहे हो वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। एमएनसीज में एक चीज होता है इंटरनल ऑडिटर। भैया सबसे लोएस्ट जॉब यही होती है इंटरनल ऑडिटर, जिसको कुछ नहीं आता इंटरनल ऑडिटर की पोस्ट पे जा रहा है। समझ जाओ मेरी बात, क्योंकि कुछ काम नहीं है वहां पे, कुछ नहीं करना वहां पे, यूजलेस जॉब, एकदम यूजलेस जॉब। इंटरनल देखो काम कहां है। एक होता है एमएनसी का फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, जिसके लिए ca_final का एफआर बहुत सॉलिड होना चाहिए, बहुत सॉलिड। आपके स्टार्टिंग पैकेजेस हैं 30 लाख रुपए से, स्टार्टिंग पैकेजेस हैं 30 lakh rupees starting freshers package. तो अगर किसी को फ्रेशर्स पैकेज 30 लाख से कम मिलता है तो समझ जाओ कि उससे एमएनसीज के इंटरव्यू, गूगल कर लो रिलायंस इंडस्ट्रीज या ये कितना फ्रेशर्स पैकेज देती हैं सीए को, पता चल जाएगा आपको। फिर इसके बाद जो आपके पास काम आता है फ्यूचर में, वो काम होता है कॉस्टिंग बेस्ड और फाइनेंस बेस्ड। फिर वो एक इंटर लेवल होता है, एक फाइनल लेवल होता है मेरे भैया। तो इंटर की भी आपको कॉस्टिंग है, लेकिन सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट है फाइनल लेवल की जो कॉस्टिंग है। इंटर लेवल का आपके पास एफएम है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है फाइनल लेवल का जो एसएफएम है। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि जब तक आपका फाइनल स्ट्रांग नहीं होगा, चाहे वो एफआर हो, चाहे वो कॉस्टिंग हो, चाहे एसएफएम हो, आपका प्रोफाइल बिल्ड नहीं होगा फ्यूचर के लिए, मान लो मेरी बात। तो अगर आपको अपना प्रोफाइल बिल्ड करना है तो ca_final के सब्जेक्ट बहुत स्ट्रांग करने पड़ेंगे, बहुत ज्यादा स्ट्रांग करने पड़ेंगे ca_final के सब्जेक्ट। अब एफआर 30 लैक्स, कॉस्टिंग वो सब्जेक्ट है जो आपको सीईओ बनवाएगा और ये वो सब्जेक्ट है जो आपको सीएफओ बनाएगा।
आप एक चीज नोटिस करो, जिन्होंने भी अपने बिजनेस में या practice में बहुत ज्यादा तरक्की करी है उन्होंने पहले एमएनसीज में जॉब्स करी हैं। उन्होंने एमएनसी को पहले तो इसका मतलब उन, वो इस लायक थे कि एमएनसी में काम कर सकें, सबसे इंपॉर्टेंट चीज। दूसरी चीज, उन्होंने एमएनसी को सोचा, समझा, काम करने का तरीका, सारी चीजें देखी, फिर वो अपने बिजनेस में आए। ये इस तरीके से प्रोसीडिंग है, समझो बात को। और मैं फिर कहूंगा, किसी को भी एनालाइज करते हो तो इस बेसिस पे मत करो कि किसके पास कितना पैसा है, इस तरीके से एनालाइज करो कि वो पैसा आया कैसे है, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। वे ऑफ प्रोसीडिंग क्या है। तो एमएनसी में भी आप किस लेवल पे काम करना चाहते हो वो पूछना पड़ेगा। सीए फर्म्स में मेरा मानना है जो भी सीए कर रहा है, थोड़ी बहुत किसी भी थोड़ी बहुत जो भी नॉलेज है कहीं ना कहीं तो फिट हो ही जाता है, थोड़ी कम सैलरी थोड़ी ज्यादा सैलरी। तो मेरे लिए इसमें भी एक प्रोफाइल मैटर करता है कि आप सीए फर्म में भी अगर हो तो आपका प्रोफाइल क्या है वो मेरे लिए मैटर करता है, उसी के बेसिस पे ऑब्वियस सी बात है आपका पैकेज आएगा। The most important thing is कि भैया आपका पैकेज क्या चाहिए आपको। अब हम बात करेंगे बोथ ग्रुप और सिंगल ग्रुप की। देखो भैया, अगर सपने बहुत बड़े हैं तो मेहनत भी उसी हिसाब से करनी पड़ेगी। Everybody wants money. My question is, are you ready to give what it takes? It का मतलब होता है वो शोहरत, वो ताकत, वो पैसा, वो चीज, वो जो सक्सेस है। सक्सेस को जो चीज चाहिए, क्या आप वो चीज देने को तैयार हो या नहीं? अगर हां तो मिलेगी। तो the most important thing is, अगर आपके सपने बहुत बड़े हैं तो ऑब्वियस बात है I will recommend both groups. इसके बिना कहानी नहीं है भैया, इसके बिना एक लंबी छलांग नहीं है। एजेंसीज में तो जा ही नहीं सकते हम डायरेक्टली, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और सीए फर्म्स में भी हमको अच्छे पैकेजेस नहीं मिलते, तो बोथ ग्रुप देना बहुत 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 ज्यादा जरूरी हो जाता है, बोथ ग्रुप्स देना। अब समझो, अब बच्चे कहते हैं सर बोथ ग्रुप अगर फेल हो गए तो ये वो, बिल्कुल सही बात है। मैं आपसे कहता हूं अगर आपने सिंगल ग्रुप दिया तो इसका मतलब आप पहले से पहले फेल हो, आपने मान लिया आपके बस की नहीं है दोनों ग्रुप, तो इसका मतलब आप अपने आप हो, मतलब एक तरीके से हो गए ना, फेल तो हो ही गए। तो the most important thing is, अब बोथ ग्रुप फेल हो गए तो अरे भैया profit is the reward for risk bearing. और दूसरी चीज, बोथ ग्रुप आपके लिए रिस्क ना रहे तो उसके लिए है ना बेसिक फाउंडेशंस जो क्लासेस होती हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हम आपको एक गारंटी टाइप देते हैं कि भैया आप ये मत सोचो आप किस लायक हो, आप ये सोचो हम क्या करवा सकते हैं। जैसे कि मैं एक बहुत अच्छा सा इंसिडेंस लेता हूं रामायण से।
अब हनुमान जी हैं और जामवंत जी हैं, तो हनुमान जी की ताकत सोई हुई थी, तो जामवंत जी जैसा कोई गुरु चाहिए ताकि वो उसको ये याद दिला सके, वो उस लायक बना सके कि तेरे अंदर बहुत कुछ है और तू वो काम कर सकता है। तो ये जो गुरु है ना, इस गुरु की जरूरत यहां पे इसलिए पड़ती है ताकि बोथ ग्रुप्स आपके लिए रिस्क ना हो, वो एक अपॉर्चुनिटी बन जाए। रिस्क को अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करना है। अब समझो, समझो आपने इतनी बिजनेस स्टडीज पढ़ी, ये सब पढ़ रहे हो, सुबह दिन रात यूट्यूब देख देख के दिमाग खराब हुआ पड़ा है, लेकिन जो एजुकेशन उसके अंदर है उस एजुकेशन को अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हो। स्वॉट एनालिसिस हमें क्या बताती है? सबसे पहले आप अपनी स्वॉट एनालिसिस करो, आपकी स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट्स क्या हैं। देखो आपकी कोई भी थ्रेट है ना, वो थ्रेट थ्रेट तब तक नहीं है जब तक आप उस लेवल के लिए तैयार नहीं हो। अगर आप तैयार हो उस चीज के लिए तो वो आपके लिए थ्रेट नहीं है, वरना वो आपके लिए थ्रेट है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आप कहते हो यार बोथ ग्रुप्स एक अपॉर्चुनिटी भी है, एक थ्रेट भी है। अपॉर्चुनिटी अगर हम बोथ ग्रुप कर लेते हैं, ढंग से काम करते हैं, भाई साहब फ्यूचर बहुत बढ़िया होने वाला है, मजे से मजा आ जाएगा, पैकेजेस मजे आ जाएंगे। लेकिन अगर हम ना कर पाए, फेल वेल हो जाए, तो ये थ्रेट भी है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन थ्रेट किसके लिए है? जो कमजोर है, जो वीक है। तो आपको अपने रिसोर्सेज डेवलप करने हैं ताकि ये जो थ्रेट है, इस थ्रेट को आप अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट कर सको। देखो आपकी एक स्ट्रेंथ और वीकनेस है, ये क्या है? रिसोर्सेज। आपकी अगर रिसोर्सेज बहुत सॉलिड है तो कोई भी चीज आपके लिए थ्रेट नहीं है। दारा सिंह अकेला जा रहा है भैया, सामने से दो बंदे आ गए तो थ्रेट थोड़ी ना है। ब्रूसली अकेला जा रहा है, सामने से पांच बंदे आ गए तो थ्रेट थोड़ी ना है, बशर्ते उनके हाथ में गन हो। ठीक है जी। तो एक नॉर्मल पैरेललेंस की बात करेंगे, ऑब्वियस सी बात है। अब बिजनेस में कौन सा सामने से आके कोई गोली मार के आपका बिजनेस बंद कर देगा, सिंपल सी बात है ना यार। ठीक है जी। तो इंपॉर्टेंट चीज है कि आप कितने डेवलप्ड हो, आपके पास रिसोर्सेज कितने हैं, उसके हिसाब से कोई चीज आपके लिए थ्रेट होती है या नहीं होती है। तो आपको अपने रिसोर्सेज डेवलप करने हैं। एक तो गुरु चुनने हैं जो ये कॉन्फिडेंस दे सके, वो लेवल ऑफ नॉलेज, वो एक्सपर्टाइज दे सके कि फ्यूचर बहुत सॉलिड हो जाए और बोथ ग्रुप करने बहुत इजी हो जाए। हमारे बैच में जितने बच्चे हैं, जितने स्टूडेंट्स हैं, सबके सब बोथ ग्रुप दे देंगे और नवंबर में बोथ ग्रुप देंगे और हम देखेंगे जनवरी में उनके रिजल्ट्स क्या आएंगे। नो, उसके बाद आपको खुद को भी रेडी करना है भैया। मामा शकुनी ने एक बात बोली थी, तो इंपॉर्टेंट चीज है, ये मत सोचो बैड कैरेक्टर है कि गुड कैरेक्टर है, ये देखो कि उसका थॉट, उसके व्यूज क्या थे। मामा शकुनी ने एक बात बोली थी कि रणभूमि में रण होने से पहले मनोभूमि में खेला जाता है। बहुत बढ़िया बात है। तो रणभूमि में जाने से पहले, वो बोथ ग्रुप नवंबर अटेम्प्ट देने से पहले मनोभूमि में खेला जाता है। अपने आप को दिल से, दिमाग से डेवलप करना पड़ेगा कि हम ये कर सकते हैं। I can do it, I will do it. सबसे पहले तो ये चीज, और वो ऐसे नहीं आएगा, उसके लिए आपको गुरु चाहिए, उसके लिए एक सिस्टमेटाइजेशन चाहिए, एक सिंक्रोनाइजेशन चाहिए, तो हर चीज प्लान्ड होनी चाहिए, तब आएगी वो चीज। और दूसरी चीज, कोर्सेज रटने ना पड़े, हर चीज समझ में आए, गारंटीड वो चीज है, वो है जलवा। देखो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट सेक्शन में हमने सेवरल Attempts करके दे रखा है, big force and our students करके दे रखा है, सेवरल Attempts पूरे हिंदुस्तान में बच्चे पढ़ लिए, inter foundation final, different different subjects नहीं हुए भैया, उसके बाद हमें ज्वाइन करा, देखो हर साल वो कैसे बच्चे बनते हैं फिर वो सीए। ऐसा हम क्या करा देते हैं उन बच्चों को जो कहीं पास नहीं हो पाते और काफी सारे रिपीटेड Attempts होते हैं और हमारे पास आके ये मार्क्स आते हैं और डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स और मार्क्स का लेवल देखो आप। तो कुछ तो बात होगी, हम कोर्स रटाएंगे नहीं, हम कोर्स सम... तो समझो जरा चीजों को, बोथ ग्रुप और सिंगल ग्रुप, भैया अपना क्राइटेरिया थोड़ा चेंज करो। देखो सक्सेस यहां पे है, हम यहां पे हैं, तो सक्सेस तो अपना लेवल डाउन करेगी नहीं, हमें ही अपना लेवल अप करना पड़ेगा और उस सक्सेस को अचीव करना पड़ेगा। समझो बात को, सपने बहुत बड़े हैं लेकिन हम उस हिसाब से काम नहीं कर रहे। तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है, सबसे पहले बैठो शांति से, अपने आप को अपने आंसर्स का आंसर दो। यूट्यूब उसका सोल्यूशन नहीं है, आपको खुद को पता है बेस्ट क्या है, लेकिन आप बस किसी ना किसी तरीके से ये सोचना समझना चाहते हो कि जिस कंफर्ट जोन में आप हो उस कंफर्ट जोन को कोई तोड़े ना, भैया मैं बस ऐसे ही काम करता रहूं। नहीं भैया, नहीं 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 नहीं। समझो जो आपको जो सक्सेस चाहिए उस सक्सेस के लिए खुद को प्रिपेयर करना पड़ेगा, तब मिलेगी वो सक्सेस, ऐसे नहीं मिलेगी, गारंटीड। अब मैं आपसे कह सकता हूं कि हाँ भैया बोथ ग्रुप सिंगल ग्रुप हैं, तो अगर अब भी कुछ बच्चे चाहते हैं कि ना जी हमें तो बस कर दो, बस कुछ ना कुछ, बाकी हम कुछ भी जुगाड़ से काम कर लेंगे, तो भैया उनके लिए मैं कह सकता हूं वो बोथ ग्रुप दें सिंगल ग्रुप दें, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ना उनको एमएनसीज में जाना, ना उनको BIG4 में, ना उनको कोई प्रोफाइल चाहिए। लेकिन फिर ये मत कहना कि हमने डिग्री तो ले ली लेकिन अच्छी जॉब नहीं मिल रही। एक बात ध्यान रखना, मैं नहीं कहता सिंगल ग्रुप वालों को जॉब नहीं मिल सकती, मिल सकती है, लेकिन मैं फिर कहता हूं जिसने बोथ ग्रुप कॉन्सेप्चुअली समझ के किए हैं, कॉन्सेप्चुअली, मेरा Salary Package देख लेना भैया, जिसने कॉन्सेप्चुअल समझ के किए हैं उसकी बात ही अलग है, उसकी बात अलग है, उसका प्रोफाइल देखना, उसका आगे देखना भैया क्या स्कोप है उसका। तो इंपॉर्टेंट चीज है, रट्टे मार के नहीं करना, क्योंकि आपने एक बार रट्टे मार के फिलहाल लेट कोर्स कर लिए, लेकिन उसके बाद अगर आप भूल जाओगे तो एमएनसीज के इंटरव्यू में फेल हो जाओगे और प्रैक्टिकल लाइफ में कभी भी बड़ी-बड़ी कंपनीज का काम नहीं कर पाओगे, तो आपका प्रोफाइल बहुत कमजोर रह जाएगा। मान लो इस मेरी बात, अभी मान लो, वरना फ्यूचर में मानोगे, माननी तो पड़ेगी। आपको ही पता है जो मैं कह रहा हूं वो सही कह रहा हूं। अब अगर बोथ ग्रुप और सिंगल ग्रुप की बात करते हैं तो सबसे पहले मैं आपसे कहूंगा कि प्लान करो। देखो प्लान करने का क्या मतलब मैं बोल रहा हूं, आप जब रजिस्ट्रेशन कराओ सीए इंस्टीट्यूट में तो दोनों ग्रुप की कराओ ताकि आपकी फीस कम हो जाए। तो रजिस्ट्रेशन तो बोथ ग्रुप की कराओ आप। अब आप करो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट। जब आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे तो मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि आपको बोथ ग्रुप देनी देने हैं, ठीक है, हम प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। आप अपना ग्रुप वन बहुत ढंग से क्लियर कर लो, बहुत प्यार तरीके से। लेट आपका ग्रुप वन फरवरी, मार्च, अप्रैल, अप्रैल एंड तक आपका ग्रुप वन एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया, मजा आ गया, टेस्ट वेस्ट सब प्रिपेयर्ड हो आप। अब क्या करें यार, तो अब आप ग्रुप टू स्टार्ट करो। तो मई, जून, जुलाई, जुलाई एंड तक ग्रुप टू करो, अगस्त, सितंबर। अब आप इन दोनों के पहले भी टेस्ट हो चुके हैं क्लास के साथ, अब आप रिवीजन एंड टेस्ट दोबारा दो। और अक्टूबर में भैया सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट एंड रिवीजन, और नवंबर में आपके हैं फाइनल्स। फाइनल्स का मतलब आपके पेपर हैं, मतलब इंटर और फाइनल के जो भी हैं। The most important thing is आप रजिस्ट्रेशन दोनों की कराओ। अगर आपको ऐसा लगता है कि ग्रुप वन बहुत टाइमली हो गया और बहुत अबंडेंट टाइम है आपके पास ग्रुप टू करने के लिए, तो क्यों ना ग्रुप टू भी कर लिया जाए। एग्जामिनेशन फॉर्म तो बाद में भरना है ना, जब आप एग्जामिनेशन फॉर्म भरोगे तब सोचना सिंगल ग्रुप और बोथ ग्रुप। अभी मत सोचो, अभी तो अपने माइंड में सिर्फ एक चीज, बस एक चीज, बोथ ग्रुप। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज यार, मेरी बात मान लो, अभी नहीं मानोगे तो फ्यूचर में मानोगे कि भैया कॉन्सेप्चुअली पढ़ेंगे वरना नहीं पढ़ेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वरना तो वो बर्बादी वाली बात हो जाती है। वाओ, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है बोथ ग्रुप और सिंगल ग्रुप, और ये मेरी स्ट्रेटजी है। अभी से अभी क्यों डिसाइड करना, जो हमारे लिए उस सिचुएशन में बेस्ट होगा और हम बेस्ट करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले ग्रुप वन अगर बहुत टाइमली, बहुत सिस्टमेटिकली हमारा एडवेंट मतलब एडिक्वेट टाइम पीरियड पे खत्म हो गया, तो क्यों ना ग्रुप टू करेंगे, जरूर करेंगे। और एक बार अगर जरा सी भी दिक्कत हो कहीं पे भी, किसी भी सब्जेक्ट कैसे भी सोचने समझने में, एक बार ज्वाइन करो और डिफरेंस फील करो, जोश जुनून भर देंगे, एकदम कॉन्फिडेंस भर देंगे, गारंटीड। तो भैया ये स्ट्रेटजी होनी चाहिए आपकी। और जब आप एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करोगे तब आप सोचना सिंगल ग्रुप और बोथ ग्रुप, तब तक तो जी जान से एकदम मेहनत करेंगे, मजा आ जाएगा। तो इस तरीके से स्ट्रेटजी वाइज चलेंगे, क्योंकि अगर हम बोथ ग्रुप प्रिपेयर कर लेते हैं तो ऑब्वियस सी बात है बोथ ग्रुप प्रिपेयर करेंगे, सिंगल नहीं करेंगे। बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है आपके फ्यूचर पे। और ऑब्वियस सी बात है हर एक बंदा फ्यूचर में ग्रो करने के लिए, प्रॉस्पर करने के लिए ही पढ़ रहा है ना यार, और किस चीज के लिए पढ़ रहा है।
चलो जी, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज नॉलेज और कॉन्सेप्ट पे बहुत ज्यादा ध्यान देना है। ऐसा नहीं है हम चीज बस किसी तरह पढ़ते जा रहे हैं। एक चीज करो, क्या जो आपकी है वो बहुत सॉलिड हुई है? अगर नहीं तो समझ जाओ मेरी बात, फ्यूचर में आपको पे करना पड़ेगा, आपको नहीं मिलेंगे, जबरदस्ती डिग्री को पैसे नहीं मिलते, इंटरव्यू देने पड़ते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल देन बाय बाय। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी है तो जरूर कमेंट करो, आपको जरूर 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 आंसर दिया जाएगा। और कोई भी डेमो क्लासेस आपको चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड तो जरूर कमेंट करो, आपको डेमो क्लासेस भी मिलेंगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, till then bye bye, be ready, be prepared. और कमेंट सेक्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो भी वीडियोस हैं जरूर देखें, कुछ तो मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।